नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट आर्टिलरी सेल्स की तरफ से है। एक रिसेंट रिपोर्ट के मुताबिक अभी हमारी एक state owned company Yantra India limited को अचानक से काफ़ी बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलना चालू हो चुका है और ये ऑर्डर खास करके 155 mm स्टैंडर्ड के आर्टिलरी सेल्स को लेके है। Yantra India लिमिटेड का कहना है कि अभी 155 mm स्टैंडर्ड की सेल्स की इतनी डिमांड है कि 2026 से 27 की फाइनेंशियल ईयर तक उनके पास ऑर्डर पहले से बुक हो चुकी है। Yantra India लिमिटेड का यह भी कहना कि अभी तक हम ज़्यादातर डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट के लिए सेल्स को बनाते थे और लगभग सेम टाइमलाइन में अगर मैक्सिमम ऑर्डर की बात करें तो उनको पचास हज़ार से साठ हज़ार तक की सेल्स के लिए ऑर्डर मिल जाता था, लेकिन अभी अचानक से बाहर देशों की तरफ से भी उनको ऑर्डर आने लगे हैं, जिस वजह से वो अभी अपनी प्रोडक्शन फैसिलिटी को एक्सपेंड करना चाहते हैं, क्योंकि इसी साल के अंदर ही Yantra India लिमिटेड को लगभग चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की ऑर्डर मिलने की उम्मीद किया जा रहा है। अब आप सबको ये तो अंदाज़ा हो गया होगा कि जो अचानक से एक सौ पचपन एम एम स्टैंडर्ड की आर्टिलरी की डिमांड बढ़ रही है वो क्यों बढ़ रहा है, लेकिन ये भारत के लिए एक अच्छा मौका है, क्योंकि अभी जो भी देश भारत से इन आर्टिलरी सेल्स को खरीदने वाले हैं या एक्वायर करने वाले हैं, वो इनको तुरंत ही इस्तेमाल करने वाले हैं, क्योंकि इनको जंग में इस्तेमाल करने के लिए वहाँ पे खरीदा जा रहा है, ना कि अपनी स्टॉक फाइल को मेंटेन करने के लिए वहाँ पे खरीदा जा रहा है। तो ऐसे में अगर इनकी परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो फ्यूचर में हमको यूरोपियन साइड से भी इनकी एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलने की उम्मीद किया जा सकता है और ये दुनिया भर में अभी indian अम्यूनिशन की स्टैंडर्ड को भी सेट करने का मौका हमको मिलने वाला है। अगला अपडेट हमारे इंडिजिनस लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर की तरफ से। अभी इस हेलीकॉप्टर को लिमिटेड नंबर में आर्मी और एयरफोर्स की तरफ से अपनी सर्विस में इंडक्ट किया जा चुका है और इनके अभी मास ऑर्डर करने की प्लानिंग किया जा रहा है, जिसमें एक सौ छप्पन से ज़्यादा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर को खरीदा जाने वाला है। इस बीच आर्मी और एयरफोर्स की तरफ से भी HAL को इन हेलीकॉप्टर्स में छोटे मोटे इंप्रूवमेंट को करने की बात की गई थी या रिक्वेस्ट किया गया था और अभी HAL की तरफ से बात बताया जा रहा है कि वो अब इन हेलीकॉप्टर में एक नई इंप्रूव्ड Obstacle Avoidance System को इंटीग्रेट करने वाले हैं, जिसे अभी HAL की तरफ से डेवलप किया जा रहा है। HAL का कहना है कि जैसे ये अटैक हेलीकॉप्टर है तो नॉर्मली इसे लो अल्टीट्यूड में या लो लेवल में फ्लाई करना पड़ेगा और ज़मीन से काफ़ी करीब रहना पड़ेगा। वैसे इसको पहले से ही लो लेवल में ऑपरेट करने के लिए और बेहतरीन मैन्यूवरेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, लेकिन ऐसे कंडीशन में अगर अचानक से सामने कोई ऑब्स्टिकल आ जाता है, मान लो हम पहाड़ी एरिया में ऑपरेट कर रहे हैं या कोई वैली में लो फ्लाई करते हुए जा रहे हैं, तो अचानक से अगर हमारे सामने कोई ऑब्स्टिकल आ जाता है तो उसे अवॉइड करने के लिए भी इसमें ऑटोमेटिक अवॉइडेंस सिस्टम को ऐड किया जाएगा।
जो कि पायलट की रिएक्शन ना होने पर अपने आप ही एक्टिव होने वाला है। यानी कि सामने अचानक से कोई भी केबल आ जाए, पोल आ जाए, मोबाइल टावर जैसे कोई चीज़ अगर आ जाता है और पायलट किसी भी वजह से इसको देख नहीं पाता है या विजिबिलिटी कम रहने की वजह से सही से दिखाई नहीं पड़ता है, तो ऐसे कंडीशन में सिस्टम अपने आप एक्टिव होने वाला है और अपने आप ही हेलीकॉप्टर को इस तरीके के ऑब्स्टिकल्स को अवॉइड करने में मदद करने वाला है और इससे ओवरऑल पायलट के ऊपर जो लोड रहता है उसको भी काफ़ी रिड्यूस किया जा सकता है। अगला अपडेट drdo की तरफ से है। आप सभी ने पहले ज़रूर ये बात सुना होगा कि जब भी drdo की तरफ से, HAL की तरफ से या एडी की तरफ से कोई भी नई सिस्टम को डेवलप किया जाता है, इसकी अलग-अलग तरह की टेस्टिंग की जाती है, जिसमें हाई अल्टीट्यूड, कोल्ड वेदर और हॉट वेदर जैसे ट्रायल काफ़ी कॉमन होते हैं, जिसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। ये सभी टेस्ट इसी वजह से ज़रूरी होता है ताकि ये पता चल सके कि ये जो इक्विपमेंट अभी बनाया गया है ये एक्सट्रीम कंडीशन में किस तरीके से परफॉर्म कर सकता है, चाहे वो ठंड हो जाए या गर्म हो जाए। अब ऐसा करने के लिए हमें हमारी इक्विपमेंट को या तो लद्दाख या सिक्किम जैसे एरिया में ले जाना पड़ता है, जहां पर हम लोग कोल्ड वेदर की या हाई एल्टीट्यूड टेस्ट को कंडक्ट करते हैं, और हॉट वेदर के लिए इनको राजस्थान में जाना पड़ता है। लेकिन drdo की तरफ से ऐसे क्लाइमेट कंट्रोल्ड लैब या चैम्बर को एक्वायर करने का प्लान किया गया था, जिसे खास करके भारत अपनी फ्यूचर एयरक्राफ्ट को डेवलप करते समय इस्तेमाल कर सके। ये एक ऐसा लैब होने वाला है जिसमें अपने हिसाब से हम क्लाइमेट को एडजस्ट कर सकते हैं। हम चाहे तो सिक्किम या लद्दाख जैसी हाई अल्टीट्यूड और कोल्ड वेदर कंडीशन को वहाँ पे सिमुलेट कर सकते हैं, और चाहे तो राजस्थान जैसी हॉट वेदर को वहाँ पे सिमुलेट कर सकते हैं, जिससे कम समय के अंदर हमें ये पता चल सकता है कि हमने जो सिस्टम डेवलप किया बना है उसके ऊपर इस कंडीशन का क्या असर पड़ता है या वो सिस्टम इस तरह की कंडीशन में किस तरीके से परफॉर्म करता है। अभी क्या होता है कि हमको फिजिकली हमारे इक्विपमेंट को उन स्पेसिफिक लोकेशन को मूव करना पड़ता है और फिर वहाँ पे टेस्ट करना पड़ता है, जो कि काफ़ी समय लेता है। और सबसे बड़ी बात है कि इससे डेवलपमेंट प्रोसेस काफ़ी धीमा पड़ जाता है, क्योंकि इसमें एक टेस्ट को करने के लिए हमें पहले हमारे इक्विपमेंट को लद्दाख या राजस्थान जैसी जगह में ले जाना पड़ेगा, फिर टेस्ट करने के बाद वापस लाना पड़ेगा और फिर उस टेस्ट के रिजल्ट के हिसाब से इसको फर्दर डेवलपमेंट को आगे बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन अगर drdo के पास पहले से ऐसी फैसिलिटी मौजूद होगा जहां पर इनको सेम तरीके की कंडीशन में टेस्ट किया जा सके, तो हमारी डेवलपमेंट प्रोसेस काफ़ी स्मूथ बन जाएगा। तो खास करके किसी भी एयरक्राफ्ट को डेवलप करने से पहले इसको कहीं पर भी ट्रांसफ़र किए बिना हम इसके एयरफ्रेम की और बाकी इंस्ट्रूमेंट के ऊपर हॉट वेदर और कोल्ड वेदर जैसे क्लाइमेट कंडीशन में क्या असर पड़ता है ये पता कर सकते हैं। और ऊपर से एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होने वाला है, जिस वजह से रियल एनवायरनमेंट में टेस्ट करने से पहले इनिशियल सभी ट्रायल को यहीं पे किया जा सकता है, जिससे टाइम बचने के साथ साथ खराब वेदर में होने वाली रिस्क भी यहाँ पे एलिमिनेट होने वाली है, जो कि इनिशियल टेस्टिंग के लिए फाइटर जेट तो क्या किसी भी वेपन को डेवलप करते समय काफ़ी ज़रूरी होने वाला है। और इस तरह की सिस्टम पहले से यूएस के पास मौजूद है, जिसको अभी drdo की तरफ से हासिल करने की कोशिश किया जा रहा है।
अगला अपडेट साउथ कोरिया की तरफ से है। वैसे तो भारत और साउथ कोरिया के बीच काफ़ी अच्छे रिलेशन है और डिफेंस के सेक्टर में भी भारत और साउथ कोरिया के रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन एक मामले में साउथ कोरिया भारत का एक डायरेक्ट कंपटीटर बन रहा है और वो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की सेगमेंट है। अभी तक दो से तीन बार ऐसा हो चुका है जहां पर साउथ कोरिया की FA-50 एयरक्राफ्ट तेजस को इंटरनेशनल मार्केट में डिफीट कर रहा है और तेजस की एक्सपोर्ट में एक रुकावट बन रहा है। हालांकि परफॉर्मेंस और वेपन्स के मामले में ये तेजस को बीट नहीं कर सकता और उससे काफ़ी इन्फीरियर है, लेकिन फिर भी FA-50 तेजस को हराकर मलेशिया के टेंडर को पहले से जीत चुकी है। प्रॉब्लम ये था कि अभी तक FA-50 एयरक्राफ्ट को Korea Aerospace Industries की तरफ से मेनली एक एडवांस ट्रेनर की तरह डेवलप किया गया था, जिसमें लिमिटेड वेपन को कैरी करने की ऑप्शन भी मौजूद था, लेकिन ये सिर्फ एक ऑप्शन ही था। लेकिन साउथ कोरिया को अब एहसास हो चुका है कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की सेगमेंट में अभी FA-50 का डिमांड काफ़ी बढ़ सकता है, जिस वजह से वो अभी इसके एक single seater dedicated fighter variant को बनाने की बात कंफर्म कर चुके हैं। इसकी नई वेरिएंट की कॉस्ट करीब 48 मिलियन डॉलर के आसपास होने वाले, जो कि शायद तेजस एम के वन की यूनिट कॉस्ट से 3 से 4 मिलियन डॉलर ज़्यादा होने वाला है। और अब जैसे कि एक सिंगल सीटर वेरिएंट होने वाला है, तो इसकी रियर सीट को हटाने के बाद जो एक्स्ट्रा स्पेस वहाँ पे बन जाएगा तो उसमें एक्स्ट्रा फ्यूल को कैरी करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ओवरऑल इसकी जो रेंज होगा वो 30% के आसपास इंक्रीज होने वाली है। और इसमें एक नई automatic ground collision avoidance system को भी यहाँ पे इंटीग्रेट करने की बात की गई है, जिसके बाद ये डायरेक्टली एक फाइटर जेट की तरह तेजस और जे एफ सेवनटीन जैसे एयरक्राफ्ट को इंटरनेशनल मार्केट के अंदर कम्पीट कर पाएगा। अगला अपडेट indian army की तरफ से है। Indian army की तरफ से अब एक ऐसा स्टेप लिया जाने वाला है जिसको सुनना इनिशियली आप सभी के लिए शायद एक शौक की तरह होने वाला है। तो बात ऐसी है कि indian army की तरफ से अभी अपनी फोर्सेस को अपोज करने के लिए एक दूसरी फोर्स को तैयार करने का फैसला किया जा रहा है। यानी कि indian army अब एक ऐसी आर्मी को तैयार करने वाली है जो कि लड़ाई में हमारी आर्मी के अगेंस्ट में फाइट करेगी। हो सकता है आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन indian army ऐसा क्यों करना चाहती है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके पीछे भी एक कारण है। ये जो दूसरी फोर्स होने वाली जिसको आर्मी तैयार करना चाहती है, जिसे ऑफिशियली opposing force कहा जाएगा, ये दरअसल indian army का एक डेडिकेटेड ट्रेनिंग कोर होने वाली है। अभी जब भी आर्मी की तरफ से कोई भी मिलिट्री ड्रिल से एक्सरसाइज को किया जाता है तो उसके अंदर ब्लू टीम और रेड टीम दो ग्रुप्स होते हैं और इसको डिवाइड करके ऑपरेट किया जाता है, जिसमें ब्लू टीम फ्रेंडली टीम होता है और रेड टीम दुश्मन का टीम होता है और इसमें आर्मी की ओरिजिनल यूनिट से जवान शामिल होते हैं। लेकिन अभी आर्मी ऐसा ना करते हुए एक प्रॉपर opposing force को बनाने का फैसला कर रही है, जो कि किसी भी मिलिट्री एक्सरसाइज के दौरान हमारे लिए दुश्मन का रोल प्ले करेगा। उसको खास करके हमारे दुश्मन के टैक्टिक्स, हथियार और वेपन्स के साथ ट्रेन किया जाएगा, जिसके लिए हमारे इंटेलिजेंस की तरफ से उनको मदद की जाएगी और इससे रियल वर्ल्ड कंडीशन में हमारे सोल्जर को दुश्मन की रणनीति के बारे में लाइव डेमो मिलने के साथ साथ एक्सरसाइज करने का अनुभव मिल पाएगा।
अभी भी आर्मी की ट्रेनिंग कमांड के अंदर रेड फोर्स नाम की एक यूनिट मौजूद है जो कि हमारी रणनीति बनाने का काम करती है, लेकिन ये सिर्फ एक ऑफिशियल टीम है जो कि ग्राउंड पर नहीं आती है। उनका काम बस मिलिट्री एक्सरसाइज के दौरान ऑफिस में बैठकर एक प्लान को बनाना होता है, जिसमें ये बताया जाता है कि दुश्मन की एक्टिविटी क्या-क्या होने वाली है, कि दुश्मन कैसे हमला करेगा, क्या-क्या डिप्लॉयमेंट करेगा, और ये सब रेड टीम डिसाइड करने वाली है। लेकिन अभी जो opposing force को बनाया जाने वाला है, ये एक्चुअली रेड टीम के द्वारा बनाए गए प्लान्स को रियल बैटल फील्ड में इंप्लीमेंट करने का काम करने वाली है, जिसके साथ हमारी रेगुलर आर्मी की तरफ से जवान होंगे वो हमारी काउंटर टैक्टिक्स के साथ एंगेज होने वाले हैं। और इस तरीके से हमारे जवानों को ट्रेन करने के बाद उनकी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस काफ़ी हद तक इंक्रीज होने वाली है, क्योंकि उनको पहले से ही दुश्मन की रणनीति के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाएगा। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।